तो हमास और हिजबुल्ला के डबल खत्रे को लेकर इसराइल में बहुत घबराहट है। इन दोनों ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसमें इसराइल बुरी तरह से फस्ता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन नेतन यहू के सलहकार इसे इसराइल के लिए मौत का लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि लंबा युद लड़ने के लिए उसके पास अब हत्यारों की कमी भी होने लगी है। और हमास अब इसी बात का फायदा भी उठाने लगा है। वीडियो के एक एक फ्रेम को बहुत गौर से देखिए। हमास अपने से कई गुना शक्तिशाली इसराइल की सेना से कैसे लड़ रहा है। ये वीडियो इसका उडारण है। हमास के लड़ाके बेहद सस्ते रॉकेट जिनकी कीमत खुद सौ डॉलर भी नहीं होगी। जमीन से दाग रही है। हत्यार शास्त्र समझें और युट में इसराइल के नुक्सान को समझें। हमास का सस्ता रॉकेट इसराइल की महली बेसाइब, कीमा, सौ से पात सौ डॉलर, कीमा, लाखों डॉलर इसराइली खुद्स ब्रिगेट के बारे में जरूर जानना चाहिए। क्योंकि इसराइल के खिलाफ हमास की लड़ाई में अल्कुद्स ब्रिगेट फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है। अल्कुद्स ब्रिगेट घाजा में हमास के बाद नंबर दू संगठन है। 1981 से ये संगठन फिलिस्तीन में इस्लामिक राज स्थापित करने के लिए इसराइल के साथ हिंसक जंग लड़ रहा है। अल्कुद्स के टॉप लीडर का नाम है जियाद अल्नाखल। ये खुद सीरिया की राजधानी दमिश्क में रहते हैं लेकिन वहीं से अपने लड़ातों को अड़ देते रहते हैं। हमास कैसे इसराइल की वार एस्टरडिली का दूर निकाल रहा है। इसकी कुछ और बीटेल आपको आगे दिखाएंगे। क्योंकि युद्ध में जीत की गैरंटी आर्थिक नौकसान की तुलना में हमेशा बड़ी होनी चाहिए। लेकिन इसराइल के साथ ऐसा नहीं हो रहा। युद्ध में इसराइल को इतने बड़े पैमाने पर अपने संसाधनों और हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। कि अमेरिका से अब इनकी सप्लाई शुरू हो गई है। ठीक यहीं किस्सा युक्रेन में भी हुआ था। दरसल युक्रेन में युक्रेन की सस्ती मिसाइलों के खिलाप रूस को अपने करोडों डॉलर की मिसाइलों का इस्तेमाल करना पड़ रहा था। हमास के सस्ते रॉकेट के खिलाप इसराइल अपने मेहंगे मिसाइलों का इस्तेमाल कर रहा है यानि गाजा को जलाने की कीमत इसराइल को भुगतनी पड़ रही है इसराइल ने इससे भशने के लिए आस्पान में अपनी सबसे खदरनात परिंदे में से एक कोख पिंजरे से बाहर निकाला है इस परिंदे वाले हथ्यार की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इसराइल पर हमले के बाद हमास के लड़ा के सुरंगों में छिप जाते हैं जिसकी वज़े से इसराइल की सेना को उन्हें ठिकाने लगाने में परिशानी होती है हमास ने घाजा में करीब 500 किलो मीटर लंगी सुरंगे बना रखी है ये सुरंगे अहनी आबादी वाले इलाकों से होकर गुजरती है और हमास के इन सुरंगों का ठाह लगा पाना इसराइल की सेना के साथ वहां की कुफ्य आइजन्सी मोसाद के लिए बीचोनोती बन गया है इसराइल की मीडिया के मुताबिक इसी लिए इसराइल ने अपने सबसे ताकत पर जासूसी ध्रोन एलबिट हरमेज 450 को घाजा में उतार दिया है ताकि जमीन के नीचे बसी हमास की दुनिया का धक्षा निकाला जा सके और वहां छेपे हमास के एक एक लड़ाके को मौत के घाट उतारा जा सके इसराइली मीडिया का दाबा है कि ये जासूसी ध्रोन निकरानी के लिए बेहत कारगर है इसे इतना ताकत वर माना जाता है कि ये पाताल में छेपे दुश्मन का भी पता लगा सकता है इसराइल की मीडिया के मुताबि ये ड्रोन एक बार में करीब 20 घंटे तक उड़ान भर सकता है इसकी रेंज करीब 300 किलोमीटर तक बताई है एलबेट हर में इस 450 ड्रोन करीब 170 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से उड़ान भर सकता है और सबसे खास से इसका रेडार सिस्टम जो जमीन के नीचे होने वाली हलचल का भी पता लगा सकता है वो भी 18,000 पीट की उचाई पर उडान भनते हुए इसरेल के पास दुनिया की सबसे लिटिस तक्नीक वाले ड्रोन मौझूद है इसरेल के पास हमास के खिलाफ लड़ने के लिए भी बहुत से हथियार भी है जिनका इस्तिमाल इसरेल यूद जारी रहा तो जरूर कर सकता है दूसरी और ग्रोन के स्थे पर हमास भी कमजोर नहीं है कामिकाजी ड्रोन टेक्नलोची को इरान के जरिये हमास के आतनकवादियों तक पहुचाया गया है इसके जरिये इसरेल की फोज के हरे एक मुव्मिन्ट को हमास के लड़ा के पहले ही जान लेते हैं काले रंग का कामिकाजी ड्रोन आतनगाती हमला पर है इसी ग्रोन के जरिये अभी तक IDF के खिलाफ हमास ओपरिशन को अन्जाम देते आया है ये योक्रेन में इस्तिमाल किये जा रहे इरान के शाहिद ग्रोन का सस्ता वर्जन है हमास की सुरंगों में अभी काफी हत्यार बचे हुए है जिससे जमिंदूज की ये बिना हमास का संपून विनाश संभो नहीं है लेकिन इस्राइल के साथ परिशानी ये है कि हमास सी अखिला दुश्मन नहीं है लेबनन के हिजबुला भी है, यमन के हूथी विद्रोही भी है जिनकी ओर से हमास के समर्थन में इस्राइल पर मिसाइलों और रॉकेट से हमले हो रहे हैं हालाथ इतने बत्तर हैं जैसे कभी भी किसी वीवक्त तीसरा विशुयत भड़ा पुठ है जिशामन के हूथी विद्रोहियों ने फिर इस्राइल को निशाना बनाने की कोशिश की है इस वक्त लेपनन के हेजबुला से भी जादा हमले इस्राइल पर हूथी कर रहे हैं इन हूथी विद्रोहियों का आका है एरा हूथी विद्रोहियों के मिसाइल हूथी विडरोयों को रोकने के लिए अमेरिका ने लाल सागर में अपना एरक्राफट केरियर आइजन हावर उतारा है तो वहीं हिजबुल्ला के खिलाब भूमद सागर में जेराल फोर्ड पहरा दे रहा है इसराइल के पास खुद दुनिया का टॉप एरक्राफ्ट सिस्टम मौजूद है इसराइल इस वक्त गाजा में अपनी पूरी ताकस से जुटा हुआ है हमास के अंतिम लडाके की मौत तक शमन सियाती मिसाइल को इसराइल के एरो थी मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने नश्ट कर दिया इस्राइल का Aero 3 Missile Defense System 60 खमले करने में माहिर है और मिसाइल को ट्राइब करके उसे हवा में तबाह करने का दम रखता है इस्राइल ने जब Aero 3 Missile Defense System का टेस्ट किया था तो ये 100% सफल रहा था हमास किसी भी इस्तर पर इस्राइल के सामने नहीं टिट सकता लेकिन सवाल है कि इस युद्ध का अंत क्या है क्या किसी साज़िश के तयात पर शीमी इशिया को जलाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इस वक्त जो साफ दिख रहा है वो ये कि घाजा की आग में आम फिलिस्तीनी मर रहे है लेकिन उस आग में कई दूसरे देश हाथ से गहे हैं करना शुरू कर दिया जैसा की धावा किया जाता रहा है संयोग तरब अमिरात और इरान के बीच भी सोलगते मुद्बे हैं 22 देशों का अरब संगठ शब्दों का खेल खेल रहा है फिलिस्तीन में मानवी अमदद के नाम पर कुछ ट्रकों को भेजे जाने के आलावा इन देशों ने कोई कदम नहीं उठाया इरान के राश्रपति इवराहिम रईसी अपने शब्दों से ही परमाणू युद छेड़ती रहे है जमीन पर उनका एक भी शब्द सही नहीं उद्रा है युद में कमजोर का मारा जानता है और हमास इसरेल से बहुत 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 कमजोर है नहाजा घाजा चल रहा है धूदू कब तक चलेगा कोई नहीं जानता